हमें जीवन को प्रवाह के साथ जीना चाहिए और उसी प्रवाह के साथ खुद में बदलाव भी लाना चाहिए। लेकिन कितने लोग ऐसा कर पाते हैं, खुद को बदल पाते हैं? सोचिए जरा, एक ही ढर्रे पर जीवन जीते रहना क्या ज़िंदगी जीना है? रिसेंटली इसी से रिलेटेड एक कविता पढ़ी। कविता नोबेल पुरस्कार विजेता स्पेनिश कवि Pablo Neruda की कविता यू स्टार्ट डाइंग स्लोली का हिंदी अनुवाद। एक्चुअली यह कविता हमें जीवन में बदलाव के बारे में बताती है, उसके मायने बताती है। और अगर हम बदलाव नहीं लाते हैं तो ये सोचने पे मजबूर करती है कि क्या हम ज़िंदगी जी रहे हैं या हर रोज़ थोड़ा थोड़ा मर रहे हैं। तो सुनिए, यू स्टार्ट डाइंग स्लोली, आप धीरे धीरे मरने लगते हैं। आप धीरे धीरे मरने लगते हैं। अगर आप करते नहीं कोई यात्रा, अगर आप पढ़ते नहीं कोई किताब, अगर आप सुनते नहीं हो जीवन की ध्वनियाँ, अगर आप करते नहीं किसी की तारीफ, आप धीरे धीरे मरने लगते हैं। जब आप मार डालते हैं अपना स्वाभिमान, जब आप नहीं करने देते मदद अपने, न करते हैं मदद दूसरों की, आप धीरे धीरे मरने लगते हैं। अगर आप बन जाते हैं गुलाम अपनी ही आदतों के, चलते हैं रोज उन्हीं रोज वाले रास्तों पे, अगर आप नहीं बदलते हैं अपना दैनिक नियम व्यवहार, अगर आप नहीं पहनते हैं अलग अलग रंग, या आप नहीं बात करते हैं उनसे जो है अजनबी अनजान, आप धीरे धीरे मरने लगते हैं। अगर आप नहीं महसूस करना चाहते आवेगों को और उनसे जुड़े अशांत भावनाओं को, वे जिनसे नम होती हूँ आपकी आँखें और करती हूँ तेज आपकी धड़कनों को, आप धीरे धीरे मरने लगते हैं। अगर आप नहीं बदल सकते हो अपनी ज़िंदगी को जब हो आप असंतुष्ट अपने काम और परिणाम से, अगर आप अनिश्चित के लिए नहीं छोड़ सकते हो निश्चित को, अगर आप नहीं करते हो पीछा किसी स्वप्न का, अगर आप नहीं देते हो इजाज़त खुद को अपने जीवन में कम से कम एक बार किसी समझदार सलाह से दूर भाग जाने की, आप धीरे धीरे मरने लगते हैं। आप धीरे धीरे मरने लगते हैं।